आज मैंने अपने मॉर्निंग वॉक के दौरान Bougainvillea की कुछ कटिंग्स इकट्ठा की हैं अलग अलग कलर की है, कोई पिंक है, कोई ऑरेंज है, कोई रेड है, कोई वाइट है। और इस तरीके से एक गमले में, बड़े गमले में मैंने लगा दिया है सबको। करीब करीब दो से डेढ़ से दो महीने में इनमें रूट्स वापस आ जाएगा और ये सारी जो कटिंग्स हैं, ये एक एक इंडिविजुअल प्लांट बन जाएँगी। फ़िलहाल लगाते समय इनके पत्ते काट देने चाहिए, क्योंकि पत्ते नहीं तो मॉइस्चर इससे खींच के इसके स्टेम से जो कटिंग है उसे मॉइस्चर खींचेंगे पत्ते खींचेंगे पत्ते और पौधे को ग्रो होने में ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इस तरीके से मैंने कुल दस बारह जो कटिंग्स हैं वो मैं यहाँ पे लगा दिया है। और जो मैंने लास्ट ईयर किया था और लास्ट टू लास्ट ईयर, ये सारे कटिंग से मेरा ये जो गार्डन देख रहे हैं, मल्टी कलर्ड गार्डन, ये सब कटिंग्स का ही कमाल है। और अब ये प्रॉपर फ्लावरिंग इसमें हो रहा है। इसकी फ्लावरिंग के लिए बेस्ट ये होता है कि हर तीन महीने में एक बार इसमें फर्टिलाइज़र ज़रूर दें। कोशिश करें कि इसमें मैन्योर दें या फिर लिक्विड वर्मी कंपोस्ट आता है वो भी डाल सकते हैं। इनको फ्लावरिंग इनमें ज़्यादा हो, हो इसके लिए पानी बहुत ज़्यादा नहीं देना चाहिए। मिट्टी हमेशा गीली ऊपर का जब आ, मिट्टी का ऊपर का जो परत है जब वो सूख जाए तभी थोड़ा पानी दें। ज़्यादा पानी देने से इनमें फ्लावरिंग कम और जो लीव्स हैं वो ज़्यादा होंगी। तो ये मेरा मल्टी कलर्ड गार्डन है। गार्डन का एक सेक्शन जिसमें मैंने Bougainvillea ही लगाया हुआ है सिर्फ। करीब करीब ऐसा ही ये दस से बारह मेरे पास कटिंग से हुए हुए हैं। कुछ तो काफ़ी मोटे हो गए हैं, जैसे ये देखिए, ये भी कटिंग है। नगर निगम ने Bougainvillea के जो के जो पेड़ बीच में लगे हुए हैं डिवाइडर पे, उसकी कटिंग की थी। तो ये हिस्सा मुझे मिल गया था वहाँ पे फेंका हुआ सड़क के किनारे, तो मैंने उठा लिया था। और इसमें भी अब देखिए ये लग चुका है। उसी तरीके से ये भी एक मोटी कटिंग लगाई गई थी, ये इसमें वाइट है। यहाँ भी सब कटिंग से लगाया हुआ है, कोई भी ख़रीदा हुआ नहीं है। All bougainvillea plants are grown up in home using cuttings. अब इसी तरीके से मैंने नए पौधे वहाँ पे लगा दिए हैं, जो मैं आपको अभी दिखा। जो नया पौधा है उसमें दो से ढाई महीने में सैपलिंग्स आने शुरू पत्ते आने शुरू हो जाएँगे। फिर करीब करीब नेक्स्ट जो क्वार्टर आएगा, यानी चार से पाँच महीने में उनमें भी फ्लावरिंग शुरू हो जाएगी। तो फिर मेरे पास और भी Bougainvillea तैयार हो जाएगा। Thank you so much for watching my video. I am Gaurav Kumar from the Green Line Initiative.
हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। We are the green people. हम डेली बेसिस पे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ग्रीन एक्टिविटी करते रहते हैं। मे बी वो सीड्स का डिस्पर्सल हो या कटिंग्स लगाना हो या plants लगाना हो या ट्रीज़ लगाना हो या ट्रीज़ का या जो गलत जगह पे उगे हुए plants हैं उनकी आ, उनका रेस्क्यू हो। तो हमें सपोर्ट करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए इस आइडिया इस आइडिया को। Thank you so much.